नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Education चैनल में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि प्राचीन काल के प्रमुख साहित्यकार उनकी रचनाओं के बारे में हम पढ़ेंगे। साथ ही साथ सांस्कृतिक विरासत का जो टॉपिक था वो हमने पढ़ा था पूरा डिटेल में, और यहाँ पर हम उनके महत्वपूर्ण जो प्रश्न हैं उनको देखेंगे। तो आइए हम शुरुआत करते हैं प्राचीन काल के प्रमुख साहित्यकार और उनकी रचनाओं के बारे में। यहाँ पर हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले पंचतंत्र। इनको लिखने वाले जो साहित्यकार हैं वो हैं विष्णु शर्मा। पंचतंत्र का काफ़ी सारी भाषाओं में अनुवाद हुआ है और अब हम यहाँ पर इस, इसकी एक फ़ोटो देख लेते हैं, इमेज देख लेते हैं, ताकि हमें ये याद रहेगा कि इसमें कौन-कौन सी ऐसी जो रोचक कहानियाँ हैं वो दी गई हैं। तो उसकी एक फ़ोटो मैं आपको दिखा रही हूँ, वो आप देखें। यहाँ पर आप देखें ये चित्र जो है ये पंचतंत्र की कहानियों की किताब का जो है कवर है और बड़ी रोचक इसमें कहानियाँ हैं। तो मेरा दिखाने का जो उद्देश्य है वो आपको यही है कि जो कहानियाँ हैं इसमें वो बहुत ही प्रेरणादायक रही होगी और नैतिक शिक्षा के बारे में भी है। और इन छोटी-छोटी कहानियों के माध्यम से उन्होंने बच्चों के, बच्चों को नैतिक शिक्षा देने की बात कही है विष्णु शर्मा के द्वारा। और इस पंचतंत्र का काफ़ी सारी भाषाओं में अनुवाद हुआ है। यहाँ पर अगले जो राइटर हैं वो है शूद्रक। शूद्रक की जो रचना है वो है मृच्छकटिकम। तीसरे नंबर पर हम बात करें अमर सिंह। अमर सिंह ने लिखा अमरकोश। और चौथे नंबर पर है बाणभट्ट, जिन्होंने हर्षचरित्र लिखी। इस हर्षचरित्र की जो किताब है उसका भी मैं आपको बुक का जो कवर है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर आप जो चित्र देख रहे हैं वो बाणभट्ट की हर्षचरित्र की है और ये जो कवर है उसी बुक का है। और मेरा यहाँ दिखाने का मतलब यही है कि आप चित्र के माध्यम से इन्हें याद करें तो याद रह जाएगा कि कौन-कौन सी जो किताब है वो किस-किस राइटर की है। पांचवें नंबर पर हम बात करें तमिल साहित्य के बारे में, शिल्पादिकरम इलांगारे आदिगल की है, ये राइटर हैं इसके। और छठे नंबर पे हैं सीतले सतनार, इनकी जो साहित्य है वह है मणिमेखलई। ये तमिल भाषा के दोनों ये ग्रंथ हैं। और उसके बाद में हम देखते हैं कालिदास सातवें नंबर पर, जिन्होंने अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूत, ऋतुसंहार, कुमार संभव जैसे जो ग्रंथ हैं वो लिखे हैं। इनकी कवर बुक के जो कवर हैं उनको भी हम देख लेते हैं ताकि हमें ये याद रह जाएंगे आसानी से। यहाँ पर बुक का कवर दिखाने का जो मेरा उद्देश्य है वो है याद करवाना। तो यहाँ पर कालिदास कृत है ऋतुसंहार।
दूसरी जो बुक है कालिदास की वो है मेघदूत, जिसको मैंने पहले भी आपको दिखाया था। इसका जो बुक का जो कवर था वो हमने पहले देखा था। और अब यहाँ पर आप देखिए तीसरी जो बुक है वो अभिज्ञान शाकुंतलम है, उसका जो पोस्टर है वो इस तरह का है कुछ। तो यहाँ दिखाने का जो मेरा उद्देश्य है वो यही है कि आपको जो है ये आसानी से याद हो जाए। आठवें नंबर पर हम देखते हैं सम्राट हर्ष। इन्होंने इनकी जो रचनाएँ हैं वो हैं नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका। चित्रों के माध्यम से देख लेते हैं इनके जो बुक के कवर हैं उनको हम देख लेते हैं ताकि हमें याद रहेगा कि सम्राट हर्ष के द्वारा जो जो रचनाएँ लिखी गई हैं वो कौन-कौन सी हैं। यहाँ पर चित्रों के माध्यम से अगर आप देखेंगे तो आपको जल्दी याद होगा और हमेशा के लिए याद रहेगा। जैसा कि हमने बताया कि सम्राट हर्ष की जो रचनाएँ हैं वो हैं नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका। ये तीन जो रचनाएँ हैं वो सम्राट हर्ष की हैं। आगे है बौद्ध ग्रंथ। तीन जो बौद्ध ग्रंथ है उनके बारे में, जैसे विनय पिटक है, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। इनमें क्या-क्या है? विनय पिटक में भिक्षुओं हेतु नियमों का संग्रह है, यानी कि विनय यानी विनम्रता पूर्वक उनको बताया गया है किनको, नियमों को। तो इस तरह से विनय पिटक में क्या है, नियमों का संग्रह है किसके लिए, भिक्षुओं के लिए। सुत्त पिटक में बुद्ध की शिक्षाएँ हैं और अभिधम्म पिटक में है दर्शन और सांसारिक ज्ञान के विषय। इस तरह से ये बौद्ध ग्रंथ हैं, तीन है, विनय, सुत्त और अभिधम्म पिटक। इन इनमें क्या क्या है यह मैंने आपको बताया। अब हम बात करें शब्दावली की और फिर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम देखेंगे। सबसे पहले बात करें अनुदित, यानी कि अनुदित क्या है, यानी अनुवाद किया हुआ है वो अनुदित है। बौद्ध भिक्षु यानी बौद्ध संत जो हैं वो बौद्ध भिक्षु कहलाते हैं और प्रदक्षिणा जो पथ है यानी परिक्रमा लगाने का जो रास्ता होता है वो। यहाँ पर से हम प्रश्नों को पढ़ेंगे और कुछ जो प्रश्न हैं वो मैंने बुक से लिए हैं और कुछ प्रश्न जो हमने टॉपिक में पढ़े थे उनसे मैंने बनाए हैं और इन सभी प्रश्नों के जो जवाब हैं वो आप सभी को देने हैं, अपनी नोटबुक में नोट करते जाएँ। अगर मेरी स्पीड ज़्यादा भी रहे तो भी प्रश्न खत्म होने पर आप वीडियो को रोक लें और रोक करके आराम से इनके सवालों के जो जवाब हैं वो आप लिखें। सबसे पहला जो प्रश्न है वो है कि स्तूप निर्माण का खर्च कौन वहन करता था, कौन उठाता था इन स्तूपों के निर्माण का खर्चा, उसके बारे में आपको बताना है। दूसरा जो प्रश्न है वो है अजंता की गुफाएँ किस नदी घाटी में पहाड़ को काट करके बनाई गई थी, कहाँ पर थी, उसके बारे में आपको बताना है। उस नदी का नाम बताना है, साथ ही साथ उस जिले का नाम बताना है कि कहाँ पर है ये, कौन से उसमें आता है और उस जो अजंता की जो गुफाएँ हैं वो किस सदी में बनाई गई थी उसके बारे में भी आपको बताना है।
तीसरा जो प्रश्न है वो है स्तूप। स्तूप कहते हैं, किसे कहते हैं स्तूप? अगर आपने वीडियो को अगर ध्यान से देखा है स्टार्टिंग से तो आपको पता चलेगा कि स्तूप क्या है और विहार किसे कहते हैं, वो किस काम में आते हैं, कहाँ पर ये बनाए जाते थे आदि के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। चौथा जो प्रश्न है वो है कि अमरावती का स्तूप कहाँ स्थित है, कहाँ पर है अमरावती का स्तूप, उस जगह के जगह का जो नाम है वो आपको बताना है। पांचवा जो प्रश्न है वो है जातक कथाएं किससे संबंधित है, उसके बारे में बताना है कि जातक कथाएं किससे संबंधित है, किसके बारे में ये ज्ञान प्रदान करती है, उनका नाम बताना है आपको। और जो छठा जो प्रश्न है वो है विहार किसे कहते हैं और किसके लिए बनाए जाते थे, उसके बारे में आपको बताना है। चरक द्वारा ग्रंथ की रचना हुई है, यानी उनका जो ग्रंथ है वो कौन सा लिखा है उन्होंने, उसका नाम आपको बताना है। साथ ही साथ चरक ने उस ग्रंथ में किसके बारे में बताया है उसका भी अगर आप वहीं पर आंसर लिखेंगे तो आसानी होगी आपको याद करने में। आठवां जो प्रश्न है वो है संगम साहित्य किस भाषा में लिखा गया है, उसका नाम बताना है आपको। और उस संगम साहित्य में हमने जो रचनाएं थी उनके बारे में पढ़ा था, रचनाकारों के नाम भी हमने पढ़े थे। अगर आप उसे भी इसी के साथ लिखेंगे तो याद करने में आपको आसानी होगी। कुछ प्रश्न जो हैं किताब के हैं, कुछ प्रश्नों को मैंने खुद ने बनाया है। तो इस तरह से ये जो प्रश्न है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और इसीलिए आपसे एक रिक्वेस्ट भी है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करते रहें अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ। और अगला जो प्रश्न है वो है आर्यभट्ट। आर्यभट्ट आर्यभट्ट ने किस ग्रंथ की रचना की, इसके बारे में बताना है, कौन सा ग्रंथ था और उस ग्रंथ में उन्होंने क्या बताया है, उसका किस बात का उन्होंने उल्लेख जो था वो सर्वप्रथम उस ग्रंथ में किया है, उसके बारे में भी आप बताएं। दसवां जो प्रश्न है कि किस काल में सर्वप्रथम बुद्ध की मानव रूप में मूर्तियां बनी थी, वो आपको बताना है। क्या मौर्य काल था, गुप्त काल था, उसके बारे में आपको बताना है। ग्यारहवां जो प्रश्न है वो है गांधार मूर्ति कला के शिल्पकार कहाँ के थे, उनका नाम बताना है। क्या वो शिल्पकार जो थे वो भारतीय थे या वो बाहर से आए थे, क्या वो पूर्व की ओर के थे या यूनानी थे, उनके जो भी नाम है वो आप देखना। टॉपिक अगर आपने ध्यान से पढ़ा है तो आप इन सवालों के जो जवाब हैं वो लिख पाएंगे। बारहवां जो प्रश्न है वो है स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है, यानी स्तूप किसे कहते हैं और इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या है।
तेरहवां जो प्रश्न है वो है कि भारतीय मूर्तिकला का वास्तविक रूप किस वंश से शुरू होता है, उसके बारे में बताना है। कौन सा वो वंश था जब से मूर्तिकला का जो वास्तविक रूप था वो सामने आया। चौदहवां जो प्रश्न है कि किस जगह अशोक स्तंभ मिलता है जिसके शीर्ष पर चार सिंह पीठ सटाए हुए बैठे हैं, उस जगह का नाम आपको बताना है। बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने अलग-अलग, अ, जो चित्र थे वो आपको दिखाने की कोशिश करी थी ताकि आपको समझ में आए कि वो तीन नहीं चार हैं। हमें सामने से जो दिखाई देते हैं वो तीन ही दिखाई देते हैं। साथ ही आप ये भी बताएँ कि उसमें कौन-कौन से जो जानवर हैं उनके जो, अ, जो उनकी जो मूर्तियां हैं वो उसमें उकेरी गई हैं, तो उनके, उनके भी आप अगर नाम यहीं लिख पाएंगे तो आपको याद करने में ठीक रहेगा। एक ही जगह पर आपको सारी जानकारी मिलेगी। पंद्रहवां जो प्रश्न है वो है साहित्य लिखने का प्रारंभ कब शुरू होता है। ये आपने जवाब देना है कि कब से साहित्य लिखने की शुरुआत हुई, कौन सी सदी से हुई, उसके बारे में। सोलहवां जो प्रश्न है कि किस मूर्तिकला में वस्त्रों में पारदर्शिता एवं सलवटों का प्रभाव आया है। बहुत अच्छी तरीके से जब मैंने टॉपिक पढ़ाया था आपको चित्र भी दिख-, दिखाया था, और आराम से अगर आपने नहीं देखा तो एक बार ज़रूर आप देखें, क्योंकि ऐसे जो प्रश्न हैं वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। कौन सी कला से है, किस कला में ऐसा होता है, किस कला पर, अ, ऐसा प्रभाव देखा गया है, कौन सी जो मूर्ति थी वो कहाँ मिली, तो ऐसे जो प्रश्न हैं वो इम्पोर्टेंट होते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पर आपको बताना है कि किस मूर्ति कला में वस्त्रों में पारदर्शिता थी और सलवटों का जो प्रभाव है वो उसमें देखा गया है, उसके बारे में आपको बताना है। अगला जो प्रश्न है वो ये है कि किस काल में शेषनाग शैया पर विश्राम करते हुए विष्णु की मूर्तियां मिली हैं, उस काल के बारे में बताना है। क्या वो मौर्य काल था या वो गुप्त काल था, उसके बारे में आपको बताना है कि कहाँ पर इस, इस तरह की जो मूर्तियां थी वो मिली थी, जहाँ पर शैया पर विश्राम करते हुए विष्णु है, शेषनाग की मूर्ति भी वहां पर मिली है, वो काल कौन सा था उसके बारे में। अठारहवां जो प्रश्न है वो है रामायण। रामायण किसके द्वारा रचित ग्रंथ है, किस व्यक्ति ने इसकी रचना करी थी। साथ ही साथ आप ये भी बताएं कि रामायण में जो राम हैं वो कहाँ के राजा हैं और उनका जो आदर्श चरित्र है वो कैसा था, उसके बारे में भी आप ज़रूर बताएं। और अभी तो दूरदर्शन पर रामायण चल रही है, आप बहुत अच्छी तरीके से, अ, इसको और ज़्यादा समझ सकते हैं आसानी से, तो ज़रूर देखें आप ये जो रामायण आ रही है उसको देखें आप, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप इसके बारे में और समझ पाएंगे। उन्नीसवां जो प्रश्न है वो है महर्षि वेदव्यास ने किस ग्रंथ की रचना की, इसके बारे में बताना है। साथ ही साथ मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से बताया था कि वेद व्यास जी ने किस ग्रंथ की रचना करी है उसके बारे में, साथ ही साथ मैंने भगवत गीता के बारे में भी आपसे रिक्वेस्ट की थी कि इन सब भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हम सब भाग रहे हैं, कोई नौकरी के लिए, कोई किसी के लिए, किसी के घर की परेशानी, किसी की बाहर की परेशानी, बहुत सारी जो परेशानियाँ हैं उन सब के जो जवाब है वो आपको भगवत गीता में मिलेंगे। जीवन की सारी परिस्थितियों में जितने भी उलझने हैं उन सब के जो रहस्य हैं, उन सब समस्याओं का जो हल है वो आपको एकमात्र भगवत गीता में मिलता है। आप इसे ये ना जोड़ें कि हम किसी धर्म से संबंधित जोड़ रहे हैं इसलिए हम ऐसा कह रहे हैं, ऐसा नहीं है। आपका मन गवाही दे तो ज़रूर आप उसको पढ़ें। बहुत सारा जो ज्ञान है वो शायद हम इस जीवन में तो नहीं पा सकते, लेकिन हाँ संक्षिप्त रूप में अगर हम लेना चाहें तो बिल्कुल ले सकते हैं। तो ज़रूर आप उसे भगवत गीता को जो है पढ़ें, आराम से, शांत मन से उसको, उसका अध्ययन करें। बहुत मोटिवेशनल वो बुक है और बड़े-बड़े सेमिनारों में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप बस उसे पढ़ लें, सारे सवालों के जो जवाब हैं वो एकमात्र उसी में हैं। तो इस तरह से मैंने आपको 19वां प्रश्न पढ़ के बताया था कि महर्षि वेदव्यास ने किस ग्रंथ की रचना की है, उसके बारे में आपको बताना है कौन सी ग्रंथ की उन्होंने रचना की है। बीसवां जो प्रश्न है वो है कि गुप्त काल के किस कवि ने मेघदूत कुमार संभव लिखा है। अच्छा प्रश्न है, प्रश्न किस तरह से भी एग्जाम में पूछे जाए। मान लीजिए मैंने इसमें कवि का नाम पूछा है, हो सकता है कि वो कवि का नाम देकर के इन जो इनकी जो रचना है उनका नाम पूछ ले। प्रश्न कैसा भी हो हमें आना चाहिए। तो इस प्रश्न का उत्तर आप बहुत अच्छे तरीके से दे सकते हैं, क्योंकि मैंने अभी जो है इनके चित्रों के माध्यम से बताया है। और ये बताने का जो मेरा तरीका है वो इसीलिए है कि हम जब चित्रों के माध्यम से कोई चीज़ पढ़ते हैं तो हमें याद रहता है कि हमने हाँ वो चीज़ देखी थी। क्यों आज हमें कोई फिल्म की स्टोरी या किसी धारावाहिक जब हम कोई देखते हैं, कोई नाटक देखते हैं तो हमें उसकी जो स्टोरी है वो याद रह जाती है, क्योंकि हम उन्हें चित्रों के माध्यम से देखते हैं। तो इसीलिए मेरा उद्देश्य है इनको बताने का, ताकि आप इनको देखेंगे तो आपको याद रहेगा। तो मैंने आपको जो प्रश्न है बीसवां वो यही बताया था कि गुप्त काल के किस कवि ने, गुप्त काल की बात कर रहे हैं कि गुप्त काल के किस कवि ने मेघदूत और कुमार संभव लिखा था, तो उनका नाम आपको बताना है। इक्कीसवां जो प्रश्न है वो है भरत मुनि के प्रमुख जो रचना है वो कौन सी है। इसके अलावा तमिल ग्रंथ भी मैंने आपको पढ़ाए थे स्टार्टिंग में। तो जो प्रश्न है वो है शिल्पाधिकरम, जो तमिल ग्रंथ है उसके लेखक का नाम आपको यहाँ बताना है।
तेईसवां जो प्रश्न है वो है सुश्रुत संहिता का किस भाषा में अनुवाद जो है हुआ है। किस साथ ही साथ आप अगर इसका ये जवाब दें कि जो सुश्रुत संहिता है उसमें किस चिकित्सा के बारे में ये ग्रंथ है, उसका अनु जो उल्लेख है वो मिला है और ये किससे संबंधित है, इसमें किसका ज्ञान दिया गया है वो भी आप लिख लें। चौबीसवां जो प्रश्न है वो है कि किसने सर्वप्रथम बताया कि ग्रहण के समय पृथ्वी की जो छाया है वो चंद्रमा पर पड़ती है। लास्ट प्रश्न है कि किसने सर्वप्रथम उस ग्रंथ में बताया था कि ग्रहण के समय पृथ्वी की जो छाया है वो चंद्रमा पर पड़ती है। इस प्रश्न का जो जवाब है आप आराम से दें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट्स ज़रूर कहें कि आपको जो ये टॉपिक है वो कैसा लगा, प्रश्न जो मैंने बनाए थे वो आपको कैसे लगे, इसके बारे में वीडियो को ज़रूर आपको लाइक करना है ज़्यादा से ज़्यादा। साथ ही साथ आप अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ शेयर करें। इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी मैंने जो तस्वीरें हैं वो डाली है, उसे आप देखें। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करें और नहीं तो कोई बात नहीं। और ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि जो सिक्स क्लास के जो टॉपिक थे हिस्ट्री के वो आज कंप्लीट हो गए और उसके बाद में हम जो नेक्स्ट बुक है उसके बारे में हम जो है टॉपिक है उसको हम पढ़ेंगे। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।